हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, घर की ही रसोई की ऐसी चीज़ें से आप बिल्कुल फिट हो सकते हैं और हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और दोस्तों, आप अगर motapa से परेशान हैं तो अक्सर लोग motapa के कारण बहुत सारी बीमारियों को अपना लेते हैं और motapa से बहुत ही ज़्यादा परेशान भी हो जाते हैं। तो वो बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल भी करते हैं बट कोई रिजल्ट नहीं मिल पाता है। तो आज आपके लिए लेके आए हैं Kitchen की ऐसी एक चीज़ है जिससे आप बिल्कुल फिट हो सकते हैं। और दोस्तों, motapa के साथ साथ में आप बहुत सारी बीमारियों से भी छुटकारा पा सकते हैं, क्योंकि ये हमारी हड्डियों के लिए, हड्डियों की कमजोरी, हड्डियों में दर्द, जोड़ों में दर्द, इसके लिए भी ये कैल्शियम की भरपूर मात्रा से हमारी बॉडी में फ़ायदा करती है, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा कैल्शियम पाया जाता है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जो हमारे शरीर की बहुत सारी बीमारियों को दूर कर देती हैं। क्योंकि मेथी का हम सब्जी, मेथी हरी पत्ती की भी सब्जी बनाते हैं तो मेथी का सर्दियों में लड्डू भी बना करके लोग खाते हैं, क्योंकि ये हड्डियों के लिए, हमारे जो नसों के लिए, हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी है। और दोस्तों, इसके साथ साथ में आपका वेट भी कम करने में ये बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि इसे कोलेस्ट्रॉल जो जमा हुआ फैट है वो बहुत ही स्पीड से ख़त्म होता है। बट इसका लेने का तरीका अलग-अलग होता है कि किन किन तरीके से ये ली जाती है। तो एक तो दोस्त इसका पाउडर भी बनता है, तो आप इस तरीके से इसका पाउडर भी बना करके ले सकते हैं, या इतना ही मात्रा में लेना है इसका जब भी आप पाउडर बनाएं, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है। तो अब हम बताएंगे कि किस तरीके से इसको लेना है आपको। तो ये सुबह शाम की आधी आधी चमचों में दो भागों में लेना है। तो यहाँ पे मैंने भगोनी ली है बनाने के लिए, तो इसमें मैंने एक गिलास पानी का डाल दिया है। एक से दो गिलास डाले हैं, तो दो गिलासों में बनाएंगे हम इसको। तो इसको हम अच्छे से गर्म करेंगे पानी को। तो पानी को अच्छे से गर्म होने के लिए रख दिए हैं। और दोस्तों, इसकी मैंने जानकारी पूरी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो वहां जा कर के इसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं कि मेथी हमारे शरीर के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदा करता है। दोस्तों, इस, इस मेथी के दाने के मैं जितने गुण बताऊंगी ना उतने आपको कम लगेंगे, क्योंकि ये बहुत ही गुणकारी चीज़ है हमारे शरीर के लिए। और दोस्तों, बालों के लिए भी ये बहुत ही अच्छी, इससे बहुत ही सिल्की बाल होते हैं अगर मेहंदी लगा रहे हो तो। और पानी के अंदर मैंने दो चम्मच मेथी के डाल दिए हैं। आप बालों में लगा रहे हो तो इसका पानी भी, पानी जैसे इसका उकाल करके और मेथी के जो आप मेहंदी लगाए ना उस पानी में भिगो करके लगा सकते हैं, या आप मेथी का पाउडर को पीस करके मेहंदी में डाल सकते हैं, तब भी लगा सकते हैं।
तो दोस्तों ये किसी भी तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों ये जैसे आप भूखे पेट में, अगर पेट में आपको हल्का दर्द है या डायबिटीज है या खट्टी डकारें आ रही हैं तो उसमें भी इसका सेवन कर सकते हैं। गैस बन रही है उसमें भी ले सकते हैं। एसिडिटी है तो आप उसमें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या अच्छे से खाना डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा है उसमें भी ले सकते हैं। इससे आपका जो पेट समस्या, पेट जैसी समस्या है उसका रोग भी पूरे ख़त्म हो जाते हैं मेथी दाने से, क्योंकि ये वायुबादी को दूर करता है। हमारी बॉडी के अंदर जो वायुबादी वाली चीज़ें होती हैं ना, वो ये जड़ से ख़त्म कर देती है ये चीज़। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस इसके मैं जितने गुण बताऊंगी उतने आपको कम पड़ते रहेंगे, क्योंकि ये सौ बीमारियों से भी ज़्यादा बीमारियों को हमारे शरीर की ख़त्म करता है। और दोस्तों ये स्किन के भी, ये चेहरे पे भी लगाया जाता है। इसको पीस करके पानी में या दूध में भिगो करके चेहरे पे आप मसाज करेंगे तो चेहरे की रंगत भी बढ़ेगी और इससे आपका चेहरा साफ रहेगा और दाग धब्बे भी दूर होंगे और बहुत ही अच्छा ग्लो रहेगा इससे चेहरे पे। तो दोस्तों ये बहुत सारी चीज़ों में काम आते हैं, पर आपका सही पता है कि सही पता नहीं होता है कि किन किन चीज़ों में किस तरीके से इसको इस्तेमाल करना रहता है, क्योंकि हम लड्डुओं में तो घी में बनाते हैं सर्दियों में, और आप चेहरे के लिए लगाएं तो भिगो करके आप चेहरे पे लगा सकते हैं। बालों में लगाएं तो पानी को इस तरीके से इसके पानी को मेहंदी में लगा करके भी लगा सकते हैं। बिना मेहंदी लगाए हुए भी इससे, इसके पानी से बाल आप धो सकते हैं। इसके, इससे बाल काले भी होते हैं, शाइनिंग भी आती है और बाल मजबूत भी होते हैं। और वेट के लिए तो हम बताएंगे कि ये वेट के लिए आपको किस तरीके से इसको इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं पाँच मिनट का वक्त हो चुका है और मैंने इसको अच्छे से उकाल दिला लिया। इसका जो पूरा मेथी का प्रोटीन था वो पानी के अंदर अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैंने लिए दो गिलास, तो इसमें हमारी दो ड्रिंक्स बनके तैयार हो चुकी हैं। तो इसको हम छान लेते हैं। और दोस्तों जो मैंने मेथी का पानी बॉईल किया है तो उस मेथी को आपको क्या करना है, किसी भी सब्जी में छौंक में डाल दीजिए, क्योंकि मेथी हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी है। तो इसको बिल्कुल भी नहीं बाहर फेंकना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है, कैल्शियम पाया जाता है। ये हमारे जो ये मेथी है बॉईल हो रखी है, इसको आप सब्जी भी बना सकते हैं, इसकी सब्जी भी बनती है। अगर आप सब्जी नहीं बना रहे तो आप कद्दू की सब्जी में भी इसको डाल सकते हैं या वैसे सब्जी में भी डाल सकते हैं, क्योंकि इसका जो कड़वापन है वो तो चला गया है, इसमें बिल्कुल भी कड़वापन नहीं है। तो आप इसको बाहर मत डालना।
तो ये हमारी दो ड्रिंक्स बनके तैयार हो चुकी हैं। तो अगर आप इसको दिन में तीन बार इस्तेमाल करते हैं तो जितना चाहे आपका फैट हो वो जड़ से ख़त्म हो जाएगा, कहीं का भी फैट हो। और यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा ये जो अलसी का पाउडर है, आप अलसी का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं या इसका पाउडर भी आप इसमें बना करके डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये इस तरीके से भी ली जाती है या आप इसका पाउडर भी बना सकते हैं। आप इसमें डाल, डालना चाहते हैं तो और भी कोई चीज़ डाल सकते हैं, जैसे दालचीनी हो गई है, अलसी का पाउडर हो गया, आपको जो डालना है आप इसमें डाल सकते हैं। या इस तरीके से भी आप इस ड्रिंक को ले सकते हैं। आप जितना चाहेंगे ना उतना आपका वेट कम हो जाएगा और आपकी हड्डियों जैसी बीमारियां भी ख़त्म हो जाएंगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं।